Harmony Park Overseas East में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। मैं इस वक्त आर वन रोड में मौजूद हूँ और मेरे राइट साइड पे ये जो है ये ई ब्लॉक के विलाज हैं फाइव मरला के, और ये सारे जॉर्जियन स्टाइल के हैं और ये आगे इस जगह पे कंटेम्प्रेरी स्टाइल विलाज बन रहे हैं। और उसकी बैक साइड पे डी ब्लॉक में जो है आपको वो ट्वेंटी टू कनाल की हार्मनी रेजिडेंस अपार्टमेंट्स की बिल्डिंग मिलती है। अब चलते हैं जी हार्मनी पार्क ब्लॉक के अंदर कि Harmony Park block overseas east sector M के अंदर इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है। इस वक्त देखा जाए तो जो साढ़े तीन मरला और पाँच मरला के विला अपार्टमेंट्स हैं उन पर कंस्ट्रक्शन काम हो रहा है और माशाल्लाह काफ़ी अच्छी स्पीड से काम हो रहा है, क्योंकि ये पहले तकरीबन कह लें कि अप्रॉक्सीमेट लॉन्चिंग इसकी I think twenty twenty की थी, लेकिन उसके बाद यहाँ पे काम का आगाज़ नहीं हुआ था। पहले दो साल ढाई साल काम का आगाज़ नहीं हुआ था। अभी ये पिछले तकरीबन छः माह या साल के अंदर इसका काम का आगाज़ हुआ है और अभी काफ़ी हद तक ये जो है फिनिशिंग के स्टेज पे, यानी फिनिशिंग से मुराद है कि जो पहला चुनाई का काम होता है वहाँ पे काफ़ी हद तक काम जो है ना वो क्लोजर की तरफ आ गया है। जिसकी एग्जांपल आपको ये डबल स्टोरी विलाज नज़र आ रहे हैं, विला अपार्टमेंट, ये I think साढ़े तीन मरला वाले हैं, आगे पाँच मरला वाले मैं वो भी जाकर दिखाता हूँ स्ट्रीट व्यू, ताकि मेंबर्स जिनकी इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि मुझे जो सबसे ज़्यादा कमेंट्स में भाई मेंबर सवाल करते हैं वो ये करते हैं कि Harmony Park overseas east sector M की डेवलपमेंट की सूरत हाल के बारे में बताऊँ कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है। ये मैं हार्मनी पार्क ब्लॉक की एक इंटरनल स्ट्रीट पे आ गया हूँ। मैं बाकी मेंशन कर दूँगा स्ट्रीट कौन सी है और यहाँ पे किस साइज़ के विलाज हैं। बाकी आगे चल के दिखाते हैं आपको कि ओवरऑल यहाँ पे काम किस हद तक मुकम्मल हुआ है। ये वाली साइड है जो यहाँ पे तो अभी सिर्फ ग्राउंड फ्लोर के जो है विला अपार्टमेंट उन पे काम हुआ है, और इस तरफ बल्कि मैं दूसरी स्ट्रीट पे जाता हूँ तो वहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा इनका स्ट्रक्चर कैसा बन रहा है। ये मेरे राइट साइड पे जो है लेबर क्वार्टर्स हैं और इस तरफ जो है अपार्टमेंट्स की, ये इन वाले अपार्टमेंट्स का फर्स्ट फ्लोर पे काम हो रहा है। ये मैं स्ट्रीट मेंशन कर दूंगा साथ कि कौन सी स्ट्रीट है। असल में जो मेन स्ट्रक्चर्स मुकम्मल हुए हैं वो आगे वाले स्ट्रीट पे हुए हैं, मैं वो भी दिखाता हूँ आपको। ये वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं इनकी फेसिंग जो है वो आर वन रोड वाली साइड पे है, और ये वाले जो स्ट्रक्चर्स हैं इनकी फेसिंग जो मेन इंटरनल रोड वाली साइड पे है। ये बैक साइड से आपको लेट सपोज आप यहाँ पे विला अपार्टमेंट में रहते हो तो ये बैक साइड पे व्यू मिलेगा आपको। इज़न्ट it mesmerising कि जिस कॉस्ट में ऑफर किए गए थे उस लिहाज से देखा जाए। बैक साइड से डैम का व्यू वो तो आप जानते ही हैं, लेकिन ये व्यू देखें।
इस वक्त मैं दूसरी स्ट्रीट पे आ गया हूँ Harmony Park ब्लॉक की, और इस स्ट्रीट पे ये अच्छी बात है कि यहाँ पे जो ग्रे स्ट्रक्चर्स हैं वो मुकम्मल हो गए हैं। लेफ़्ट साइड में मुकम्मल हो गए हैं, राइट साइड पे पहले वन टू थ्री फोर फाइव, पहले फाइव विलास का जो है वो ग्राउंड फ्लोर मुकम्मल है। उसके बाद आ, अगले तकरीबन नाइन विलास ऐसे हैं जिनका आप कह लें कि फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर भी ऑलमोस्ट मुकम्मल है। इसी की पहले मैं बैक साइड दिखा रहा था स्ट्रीट की आपको, जहाँ पे ग्राउंड फ्लोर पे काम मुकम्मल हो गया है और फर्स्ट फ्लोर पे तकरीबन काम चल रहा है। अब चलते हैं जी अंदर विला अपार्टमेंट के कि तैयार होने के बाद वो कैसे दिखाई देंगे। ये देखें जी, इस फॉर्म में बी आर के रेट में मौजूद है। ये जी एक्सटीरियर बनता है इनका। ये आपको आइडिया हो रहा होगा कि किस तरह का व्यू बनता है यहाँ पे। और मैं अगर विला अपार्टमेंट के अंदर की बात करूँ, बाकी स्ट्रीट पे भी काम हो रहा है, ये तो बस एक आइडिया देने के लिए कि जब स्ट्रक्चर्स रेडी होंगे तो किस तरह के होंगे। वो मैं एरियल फुटेज ऐड कर दूंगा साथ, बाद में एक स्पेसिफिकली वीडियो बना दूंगा कि कितनी डेवलपमेंट हुई ओवरऑल। लेकिन ये देखें जी, इनका स्ट्रक्चर कुछ यूँ है, ये ग्राउंड फ्लोर है। अब ग्राउंड फ्लोर बेसिकली सेंटर वाली जो ये प्रॉपर्टी है, ये वाली, ये शेयर्ड है। लेफ्ट साइड पे एक ग्राउंड फ्लोर पे अपार्टमेंट है, एक राइट साइड पे अपार्टमेंट है, और लेफ्ट साइड वाला अपार्टमेंट थ्री बेडरूम का है और राइट साइड वाला अपार्टमेंट भी थ्री बेडरूम का है। ये पाँच मरला का विला अपार्टमेंट है, तो इसमें सेम आगे फर्स्ट फ्लोर भी रिपीट होगा, सेकंड फ्लोर भी रिपीट होगा। तो ग्राउंड फ्लोर का सोसाइटी ने लॉन्च किया था thirty six lakh ten thousand पे और तीन लाख चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा चार्जेस थे इसके। तो अभी चलते हैं ग्राउंड फ्लोर के अंदर। ये आपका मेन डोर हो गया, मैं आपको दोबारा दिखा दूँ मेन डोर थोड़ा बाहर से। ये आपका मेन डोर है और साथ ग्राउंड फ्लोर की जो एक्सटीरियर साइड की विंडो है ये लाउंज की है, और ये साथ दूसरी विंडो जो है ये बेसिकली बेडरूम की है। ये बेडरूम विदाउट बाथरूम है। वैसे इस पूरे अपार्टमेंट में सिर्फ एक बाथरूम है। अंदर आते हैं, सबसे पहले आपका ये टीवी लाउंज आ गया। टीवी लाउंज कह लें, लिविंग स्पेस कह लें या ड्राइंग रूम भी कह लें, व्हाटएवर। ये आपका आ गया जी सबसे पहले किचन। अच्छा, जितने कम प्राइस में ये ऑफर किया गया था thirty six lakh ten thousand rupees में, और सबसे बड़ी बात कि इस अपार्टमेंट में आपको eight hundred sixty five square feet covered area मिलता है, और उससे बड़ी बात कि ये आपको डायरेक्ट एक्सेस है ग्राउंड फ्लोर से। अपार्टमेंट में क्या कॉन्सेप्ट होता है कि बीसवें, पच्चीसवें, तीसवें फ्लोर पे अपार्टमेंट होता है, वो यूजलेस हो जाता है, क्योंकि आपको ग्राउंड फ्लोर से जो ईजी एक्सेस होता है उसका आप कंपैरिजन किसी और चीज़ से नहीं कर सकते। तो कम तरीन कॉस्ट के अंदर ये ऑफर किया गया था और अभी जिन लोगों ने परचेज़ किया दे आर लकी कि उनके पास ये प्रॉपर्टी है। दैट टू जिस लोकेशन पे ये है, मैं लोकेशन की प्रीमिसेस ऐड कर दूंगा कि आपकी ईस्ट साइड पे आपके डैम है, नॉर्थ साइड पे आपके ऊपर वाली साइड पे पहाड़ों का व्यू है, लेफ्ट साइड पे आपके मेन 120 फुट का रोड है, एंट्री रोड 180 फुट का आर वन, आपके क्रिकेट ग्राउंड भी है और साथ साथ बाकी चीज़ें भी हैं। अपार्टमेंट के अंदर चलें तो ये आपका किचनेट स्पेस आ गई। किचनेट स्पेस के अंदर चलते हैं तो ये आपका पहला चाइल्ड बेडरूम आ गया और ये मैं साइजेस साथ साथ लगाता जाऊंगा ताकि आपको आइडिया हो सके कि साइज़ क्या बनता है इसका। इसकी ये वार्डरोब आ गई इस साइड पे। अब ये वार्डरोब की सबसे अच्छी बात ये कि इसके साथ ही बिल्कुल बैक साइड पे आपको ओपन स्पेस मिलती है। अगर आप बैक साइड की स्पेस देखना चाहते हैं तो वो कुछ इस तरह से बनती है। ये इस बेडरूम के साथ वाले और इस दोनों बेडरूम को आपको ओपन स्पेस मिलती है। अब चलते हैं जी अंदर वाली साइड पे और देखते हैं कि सबसे पहले मास्टर बेडरूम देखते हैं, जो मेन बेडरूम है जिसके साथ अटैच बाथरूम भी है। ये आपका मेन बेडरूम आ गया नंबर वन। इस बेडरूम की स्पेस साइजेस आपको नज़र आ रहे हैं स्क्रीन पे कि क्या साइजेस हैं। स्पेस की अगर बात करें तो एक अच्छी वार्डरोब के साथ अच्छी वार्डरोब स्पेस भी है और वैसे भी रूम की साइज़ भी देखें तो मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छे साइज़ का ये बेडरूम बनता है अलॉन्ग विद अटैच बाथ। ये रूम की ओवरऑल लुक है। इस तरफ वार्डरोब है आपकी, सामने आपका अटैच बाथ है, इस तरफ आपको ओपन स्पेस मिलती है। अगर आप अंदर चलते हैं बाथरूम के तो इसकी मैं अच्छा ये जो है बेसिकली दोनों रूम्स का बाथरूम है। इस रूम का भी बाथरूम यही है और बल्कि इनफैक्ट पूरे अपार्टमेंट का एक ही बाथरूम है, तो ये म्यूचुअली यूज़ होगा। अपार्टमेंट की स्पेस में अगर देखें तो ये आपकी टॉयलेट सीट आ गई इस तरफ, मैं बाहर से दिखा देता हूँ आपको। ये ओवरऑल आपके बाथरूम की स्पेस बनेगी। मेरे ख्याल में ठीक है, डिसेंट बाथरूम है अपार्टमेंट के साइज़ के हिसाब से। अब चलते हैं लास्ट बेडरूम की तरफ। लास्ट बेडरूम जो है जो वो कुछ इस तरह का दिखाई देता है। साइजेस आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे और इसकी वार्डरोब आपको इस तरफ मिलती है। ये वार्डरोब आ गई, टेन फुट हाई सीलिंग और ये तकरीबन एट फुट की विंडो है इस अपार्टमेंट की ग्राउंड फ्लोर पे, जो कि बहुत ही अच्छी वेंटिलेशन प्रोवाइड करती है इसको, बहुत अच्छी वेंटिलेशन। अब मैं आपको फर्स्ट फ्लोर की भी दिखा देता हूँ और सेकंड की भी दिखा देता हूँ तो आपको कोई आइडिया मिल सके कि आप जिसने जिस भी फ्लोर पे ख़रीद रखा होगा। मेनली मुझे बहुत ज़्यादा मेंबर्स के इस बारे में सवाल आते हैं तो मैं साइड पे आया तो मैंने कहा चलो ये काम कर लें। आप चलते हैं जी फर्स्ट फ्लोर पे। ये म्यूचुअल स्टेयर्स हैं, ये किसी की प्रॉपर्टी नहीं है, ये end of the day divider होगा बेसिकली दो अपार्टमेंट्स का। ये फर्स्ट फ्लोर पे आ गया आप, ये आपका फ्रंट का व्यू सेम इस तरफ आ जाते हैं। ये दरवाज़ा यहाँ पे है, ग्राउंड का दरवाज़ा सामने वाली साइड पे है। TV lounge, kitchen space, child bedroom, Child wardrobe, back side पे छोटी सी balcony and open space, balcony space ही बनती है, बट एटलीस्ट कुछ तो है। अच्छा, नीचे देखें कि जो पाइप का काम है वो भी यहाँ पे मुकम्मल हो चुका है। तो मेरा ख्याल है सोसाइटी इसको दो तीन माह में तो रेडी कर ही लेगी। एक दो स्ट्रीट्स ऐसी हैं जो इस, इस फॉर्म में हैं। ये आ गया जी joint bathroom, master bed along with back balcony, wardrobe and second master bedroom. आप चलते हैं जी थर्ड फ्लोर पे और सेकंड फ्लोर पे। ये आ गया जी सेकंड फ्लोर पे। ये आपको व्यू पहले दिखा दूँ बाहर का, ये व्यू है। यार look at the price of this apartment and look at the location, simple done deal. Apartment की एंट्रेंस, ये टीवी लाउंज, किचनेट, यहाँ पर किचन आ गया आपका, ये आपका चाइल्ड बेडरूम आ गया इस तरफ, वार्डरोब, ये आपका आ गया बाथरूम, मास्टर बेडरूम, इसमें भी प्लास्टर हुआ है ताज़ा तो पाँव रखते हैं, wardrobe, second master bedroom and its wardrobe and front view. तो व्यू देखें पीछे हार्मनी जो अपार्टमेंट्स है वो नज़र आ रहे हैं, रेजिडेंस अपार्टमेंट्स जो ट्वेंटी टू कनाल की बिल्डिंग है, फाइव स्टार शायद होटल भी हो, कुछ भी बन सकता है। इसका व्यू यहाँ से बड़ा अच्छा बनता है। छत दिखाता हूँ अगर जाता रास्ता तो। अच्छा जी, ये म्यूचुअल टेरेस भी है सबका, नाइस, वेरी नाइस यार, ज़बरदस्त। Look at the view, आई थिंक यहाँ पे अपार्टमेंट का डबल प्राइस का भी होता, जस्टिफाइड होता। और सोसाइटी में हमें एस्केलेशन लगाने वाली है। अभी पॉलिसी अनाउंस नहीं हुई, but we know the rumours, हम मार्केट में बैठे हैं। ये आपके सामने आर वन रोड आ गया, ये आपका मेन रोड आर वन, वो सामने हार्मनी रेजिडेंस अपार्टमेंट बिल्डिंग है, जो भी इसका नाम रखा जाएगा बाद में। इस तरफ Sector F, वाटर टैंक जो है वो सेक्टर एच के नज़र आ रहा जो। और यार लुक एट दिस व्यू, ये जैसे आपको ई सिक्स ई सेवन में मिलता है ना व्यू, सेम व्यू है। और बैक साइड से इसमें बिल्डिंग के लेट्स सी इसी टेरेस में अगर एंड तक जाऊँ तो पीछे डैम का व्यू भी है जो यहाँ पे है, जो मैं फुटेज एरियल ऐड कर दूंगा, आपको आइडिया हो जाएगा। सो, ये था टोटल अपार्टमेंट का टूर Harmony Park का, जो अक्सर मेंबर कहते थे। और अभी यहाँ पे क्या डेवलपमेंट की सूरत हाल है वो फिजिकली आपने देख लिया है कि आज की डेट में डेवलपमेंट यहाँ पे स्टैंड करती है। So this was it from today. अगर आपको capital smart city, Lahore smart city में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. Video अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।